हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर और Malaysia T twenty super series league के एक और महामुकाबला मैच में जो खेला जाएगा southern hitters versus northern striker के बीच में। देखो भाई, ये मैच हम लोग के लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बहुत खास रहने वाला है। जिस तरह से पिछले मैचों में हम लोगों ने बेहतरीन टीम बनाकर खतरनाक प्रॉफिट किया है और अच्छी खासी टीम बनाई, आज के मैच में भी हम लोग अच्छी खासी टीम बना करके जाएंगे और बेहतरीन प्रॉफिट वाली टीम बना करके जाएंगे। आपको क्या करना होगा, आपको बस वीडियो को अच्छे से वॉच करके जाना होगा। अगर आप यहाँ से वीडियो को अच्छे से वॉच करके जाओगे तो भाई बेहतरीन टीम और कमाल का यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन देखने को मिलेगा। क्योंकि भाई हम आज के वीडियो में बताएंगे, चाहे वो जीएल हो या फिर एसएल हो या फिर हेड टू हेड हो, सभी में अपनी टीम की रैंकिंग अच्छा खासा जाएगा। और फिर हम लोग बात करेंगे, हम लोग को अगर अच्छा खासा रैंकिंग फिनिश करना है तो हम लोग के लिए कुछ ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी होंगे और कुछ पंटर खिलाड़ी होंगे, जिस खिलाड़ी को ना हम लोग अपनी टीम में लेके चलेंगे तो अपनी टीम गेम चेंजिंग हो सकती है और बेहतरीन परफॉर्म करके जा सकते हैं। ठीक है भाई, सारा कुछ कवर करके देने वाला हूँ। साथ में बात करेंगे हम लोग आज के मैच में टीम कैसे बनाएंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन प्लस कितने खिलाड़ी का कॉम्बिनेशन करना है और कौन से खिलाड़ी हम लोग के लिए बेस्ट होगा, उसके बारे में चर्चा करेंगे और फिर अपनी टीम बनाएंगे तो अच्छी टीम बनेगी। लेकिन सबसे पहले क्या करना है ना, अगर अभी तक आप लोगों ने टेलीग्राम को ज्वाइन करके नहीं रखा हुआ है भाई तो देर मत करो, फटाफट से टेलीग्राम पे आ जाओ, क्योंकि टेलीग्राम पर आपको मिलती है बेहतरीन टीम और बेहतरीन जानकारी जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। भाई टेलीग्राम पे कैसे आना है, आप जो वीडियो देख रहे हैं ना, इसके डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप आ जाएंगे टेलीग्राम पर। और टेलीग्राम पर जैसे ही आएंगे ना तो आपको यहाँ पर बेस्ट ऑफ बेस्ट टीम देखने को मिलती है, चाहे वो कैप्टन वाइस कैप्टन कॉम्बिनेशन हो या फिर खिलाड़ी कॉम्बिनेशन हो, सभी में आपको अच्छा खासा टीम देखने को मिल जाएगा और बेहतरीन परफॉर्म भी आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है भाई, क्योंकि यहाँ पर आपको बेहतरीन टीम देखने को मिलती है। और भाई आज की सुबह वाली टीम हम लोग की बहुत अच्छी रही और बहुत खतरनाक टीम रहा, बहुत अच्छी टीम बनी थी। तो आज के सीरीज में भी, आज के मैच में भी हम लोग अच्छा खासा प्रॉफिट करेंगे। चलो अब बात करते हैं आज के मैच के बारे में जो खेला जाएगा S O H versus N S के बीच में। सबसे पहले हम लोग का जो फोकस होगा वो होगा आज के मैच के ना पिच पर। पिच कैसा है, किसके फेवर में काम करेगा, बैट्समैन को सपोर्ट करती है या फिर बॉलर को, उसके अकॉर्डिंग हम लोग कैप्टन वाइस कैप्टन करके चलेंगे तो कौन से कैप्टन और वाइस कैप्टन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। साथ में हम लोग डिस्कस करेंगे आज के मैच में भाई कैप्टन वाइस कैप्टन पर, पिच पर और हेड टू हेड रिकॉर्ड पर, सभी में परफॉर्म देखेंगे सभी का और फिर अपनी टीम बनाएंगे। चलो कुछ स्टेट्स कुछ एनालिसिस पर बात कर लेते हैं, फिर अपनी टीम बनाएंगे। देखो बात करते हैं रिसेंट लास्ट फाइव मैचों का, तो SOH पाँच मैच मैच में खेल गई है और पाँच मैच में से ना तीन विन है, दो लॉस है। ठीक है भाई, और एनएस का जहाँ तक बात कर ले तो पाँच मैच खेली गई है, पाँच मैच में से दो विन है और तीन लॉस है। चलो अब बात करते हैं ना भाई आज के मैच के बारे में, तो कहाँ खेला जाएगा, तो खेला जाएगा मैच कुआलालंपुर मलेशिया में। और मलेशिया का जो ग्राउंड रहेगा बैलेंस ट्रैक रहेगा, स्पिनर के लिए काम करेगा। बारिश होने की संभावना आपको थोड़े बहुत देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन टाइम पर आपको मैच स्टार्ट हो सकते हैं। ठीक है ना, एवरेज रन एक सौ सैंतालीस है और उनहत्तर विकेट गिरा हुआ है, जिसमें से स्पिनर को काफ़ी विकेट मिला हुआ है। तो स्पिनर पर फोकस रखना है, स्पिनर अपने लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। अब हेड टू हेड का जहाँ तक बात कर लेना तो पंद्रह मैच है, पंद्रह मैच में से चार चार मैच SOH जीत की गई है और दस मैच जो है ना वो NS जीत गई है और एक मैच का कोई रिजल्ट नहीं रहा था। तो काफ़ी खतरनाक आपको टीम देखने को मिल जाएगी NS की टीम। चलो अब बात करते हैं आज के मैच में टॉप खिलाड़ी कौन से रह सकते हैं। तो टॉप खिलाड़ी में आपको ना एम आमिर आजिम देखने को मिल सकते हैं, एच मसूद और यहाँ पर एम वकास देखने को मिलेंगे। ये आज के मैच के टॉप खिलाड़ी रहेंगे। और NS की तरफ से आपको एच निसार, पी सिंह और ए ए फैज देखने को मिल सकते हैं। इनका परफॉर्म टॉप लेवल पर रह सकता है और आप लोग ना इसे अपनी टीम में लेके चल सकते हो एज अ फिक्स खिलाड़ी के तौर पर और एज अ टॉप खिलाड़ी के तौर पर इनका परफॉर्म बहुत तगड़ा रहेगा। चलो अब देखते हैं ना हम लोग टीम कैसे बनाएंगे। उसके अलावा हम लोग का बैटिंग ऑर्डर क्या रहने वाला है। तो एम आमिर आपको पहले नंबर पर, दूसरे नंबर पर आपको एम फैजल या फिर आपको जे अख्तर, तीसरे डाउन पर आपको एच मसूद देखने को मिल सकते हैं। और पहले नंबर पर आपको आर कुमार और यहाँ पर एस रहमतुल्लाह और यहाँ पर एम आरिफ या फिर आपको देखने को मिल सकते हैं पी इसाक, ठीक है ना भाई। तो बैटिंग ऑर्डर भी कुछ इस प्रकार आज के मैच में आपको नजर आ सकते हैं। अब बात करते हैं हम लोग आज के मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन किसे करके चलेंगे, कौन से खिलाड़ी हम लोग के लिए बेस्ट पिक होगा कैप्टन वाइस कैप्टन के पर्पज से और उनका परफॉर्म बहुत तगड़ा रहेगा भाई। हम लोग जिस खिलाड़ी को लेकर चलेंगे उनका परफॉर्म अच्छा खासा रह सकता है। तो यहाँ पर हम आपको चार खिलाड़ी देंगे कैप्टन वाइस कैप्टन के पर्पज से ना कैसे इस्तेमाल करना है वो देख लो भाई। टीम वन में आपको क्या करना है, आपको जाना है ए फैज की तरफ और जे अख्तर की तरफ। ये दो खिलाड़ी को अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन कर लो, ठीक है। लॉजिकली ये अपने लिए काफ़ी बेस्ट होने वाले हैं। और आपको दूसरी टीम में क्या करना है, आपको एम आमिर को और यहाँ पर आर हैदर को, ये दो खिलाड़ी को भी कैप्टन वाइस कैप्टन करके चलना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट और बहुत तगड़ी परफॉर्म रहने वाला है। टोटल हमने आपको यहाँ पर चार खिलाड़ी दिया है और ये चार खिलाड़ी ना आज के मैच के भाई बेस्ट पिक रहेंगे, तो इसे अपनी टीम में ज़रूर यूज करना है as a captain vice captain के पर्पज़ से, क्योंकि आज के मैच के बेस्ट पिक रहने वाले हैं। जहाँ तक इनका परफॉर्म का बात कर ले ए फैज का, तो ए फैज चार मैच है सेवेंटी फाइव परसेंट ड्रीम टीम है। पिछले मैच अबोन्डेड गया था और उससे पिछले मैच में पंद्रह, उससे पिछले मैच में बयालीस और उससे पिछले मैच में इक्यावन और एक सौ एक पॉइंट का कवर है। तो हम लोग इसे आज के मैच में बीसी के पर्पज़ से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और जे अख्तर का भी सेम कंडीशन आपको देखने को मिल जाएगा, सेवेंटी फाइव परसेंट ड्रीम टीम है, लेकिन हालांकि पिछले मैच में काफ़ी अच्छा स्कोरिंग देखने को मिला था, एक सौ छः पॉइंट बंदे ने कवर करके दिया था, ठीक है। और देखो बात करते हैं आर हैदर का, तो आर हैदर को लेके चल सकते हो वीसी के तौर पर या फिर कैप्टन के तौर पर भी इस्तेमाल करना। इनका परफॉर्म भी ठीक ठाक आपको देखने को मिल रहा है, तो ये भी अच्छा खासा आपको परफॉर्म करते हुए नजर आ सकते हैं। और एम आमिर को तो कैप्टन हंड्रेड परसेंट करके चलना, इनका परफॉर्म बहुत तगड़ा रहता है और हर मैच में आपको अच्छा स्कोरिंग करके देता है ये बंदा, तो भाई इसे ना कैप्टन जरूर यूज़ करना अपनी टीम में। अब देखते हैं हम लोग टीम कैसे बनाएंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे इस्तेमाल करना है वो जरा सा देख लें। तो फिलहाल आप देखेंगे तो हमने यहाँ पर चार सात का कॉम्बिनेशन लेके चला हुआ है। अब इसमें से देखोगे तो विकेट कीपर के तौर पर दो विकेट कीपर एम आरिफुल को, एम वकास को, बैटर में तीन बैटर लेके चले हैं, ए फैज को, एस गुंद्रा को और यहाँ पर जे अख्तर को। ऑलराउंडर में चार ऑलराउंडर, एम आमिर को, पी इसाक को, पी पावर को और एस सिंह को। बॉलर में दो बॉलर यूज किए हैं, एफ शाम को और यहाँ पर आर हैदर को। फिलहाल कैप्टन हमने यहाँ पर एम आमिर को, वाइस कैप्टन एस सिंह को बना के रखा हुआ है। हालांकि ये फाइनल टीम नहीं है, ठीक है। फाइनल टीम ना हम आपको टेलीग्राम पर देंगे, तो फटाफट से टेलीग्राम पर आ जाओ, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।